Hello everyone, मैं हूं चिश्तिया और आप देख रहे हैं Chish Beauty, जहां हम बात करते हैं फैशन, ब्यूटी और DIYs की। गाइस आज बहुत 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 ज़्यादा अमेजिंग वीडियो लेकर आई हूं मैं। जी हां, आप लोगों के लिए मैंने hair oil बनाया है और ये hair oil कोई मामूली या छोटा मोटा hair oil नहीं है। इसमें टोटल मैंने थर्टी हर्ब्स डाली है, थर्टी यानी थ्री ज़ीरो थर्टी हर्ब्स ऐड किए हैं, नेचुरल इंग्रेडिएंट ऐड किए हैं जो कि आपके हेयर के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं। एंड वो सारे हर्ब्स एक साथ जब इसके अंदर आ गए हैं ऑयल में, उनकी गुडनेस है तो आप खुद सोच सकते हैं अमेजिंग, सुपर डुपर अमेजिंग ये ऑयल बना है जो कि आपकी सभी बालों की ऑल प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन है। तो चलिए जल्दी से देख लेते हैं because video बहुत बड़ी बनी है। I am really sorry, सबसे पहले मैं आपको सॉरी बोलूँगी क्योंकि वीडियो बहुत लंबी है, क्योंकि इसमें से एक भी पार्ट मैं मिस नहीं कर सकती, डिलीट नहीं कर सकती, क्योंकि सब कुछ इंपॉर्टेंट था इसलिए। तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है लास्ट तक वीडियो को ज़रूर देख लेना ताकि कोई भी गलती आप न करें इस ऑयल को बनाने में। ओके, तो चलिए यहाँ पर मैंने लोहे की कढ़ाई ली है, आप भी लोहे का ही बर्तन लेना, लोहे की कढ़ाई में ही इसको बनाइएगा, ठीक है। तो यहाँ पर हमने लोहे की कढ़ाई ली है, इसमें मैंने ऐड किया है coconut oil. Coconut oil मैंने आधा किलो यानी 500 ग्राम coconut oil इसमें ऐड किया है। आप अपने अकॉर्डिंग इसका कम या ज़्यादा बना सकते हैं, ठीक है। एंड इसके बाद में जो सेकंड ऑयल आप देख रहे हैं ये है मस्टर्ड ऑयल, जिस जो जिसको हम सरसों का तेल बोलते हैं ना। तो इसका मैंने कम से कम छः चम्मच, ये जो देख रहे हैं ना, ये सब्ज़ी बनाते हैं जो बड़ा वाला चम्मच होता है, वो मैंने छः चम्मच डाला। It means मैं ये बोलूँ कि मैंने ढाई सौ से तीन सौ ग्राम के करीब मस्टर्ड ऑयल लिया है एंड पाँच सौ ग्राम मैंने लिया है coconut oil, ठीक है। दोनों मैंने मिक्स करके इस ऑयल को बनाया है। आप चाहें तो प्योर coconut oil में बना सकते हैं, आप चाहें तो प्योर मस्टर्ड ऑयल में बना सकते हैं, आप चाहें तो प्योर ऑलिव ऑयल में, आप चाहें तो सिसमे ऑयल में। बट सिसमे ऑयल में बनाओगे तिल के तेल में तो ये जो है ना, ये बहुत ज़्यादा थिक बनेगा, क्योंकि वो थोड़ा सा चिपचिप करता है ऑयल तिल वाला, और थोड़ा सा आ, मतलब थिकनेस उसमें थोड़ी ज़्यादा होती है, इसलिए तो हो सके तो कोई भी दो ऑयल को मिक्स करके और लगाइए, मतलब बनाइए। ओके, तो चलिए दोनों ऑयल को मिक्स कर दिया है एंड इसकी गुडनेस भी मैं आपको बताती चलूँगी because नारियल का तेल होता है गाइस, वो बहुत ज़्यादा अच्छा होता है, आपके बालों को तेज़ी फास्टली ग्रो करने में मदद करता है, बालों को तेज़ी से लंबा और घना करता है, because इसके अंदर एसेंशियल फैटी एसिड और विटामिन होते हैं जो कि आपकी बालों की जड़ों के आसपास जो भी सिबम है ना वो जमा हो जाता है, उसको हटाने का काम करता है, जिससे हमारी हेयर की ग्रोथ है वो बहुत ज़्यादा फास्ट हो जाती है, ठीक है। तो ये है coconut oil का बेनिफिट, इसलिए coconut oil बहुत ज़रूरी है। एंड मोस्टली मैं इसी में सारे जो भी ऑयल्स बनाने होते हैं वो बनाती हूँ, because मुझे coconut oil सबसे बेस्ट एंड सबसे ज़्यादा अच्छा लगता है। एंड अब हम बात कर लेते हैं मस्टर्ड ऑयल का। इस मस्टर्ड ऑयल है वो आपके बालों के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा है, बालों को काला करता है, घना करता है, बालों को मुलायम बनाता है, because इसके अंदर भरपूर मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट एंड ओमेगा थ्री होता है, जिससे आपके बालों की जो ग्रोथ है वो बहुत ज़्यादा फास्ट होती है एंड बाल आपके काफ़ी ज़्यादा हेल्दी हो जाते हैं। तो चलिए अब हमने ये ऑयल दोनों को मिक्स कर दिया है। आप भी इन दोनों ऑयल को मिक्स कर लेना, आप चाहें तो ऑलिव ऑयल भी ऐड कर सकते हो, ठीक है। मैंने फ़िलहाल दो ऑयल ही डाले हैं एंड coconut oil मैं हर ऑयल में बनाती हूँ, कोई भी ऑयल मुझे बनाना होता है तो, because ये बहुत लाइट वेट है एंड आपके बालों को बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बनाता है और बहुत ज़्यादा हेल्दी बनाता है, इसलिए हर एक में coconut oil ज़रूर यूज़ किया करिए और सबके घर पे तो ये ईजिली मिल ही जाता है। एंड जो मस्टर्ड ऑयल है वो भी आप सबके घर पे ईजिली मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने दोनों यूज़ किया है। या फिर से मैं आपको बॉटल इसलिए दिखा रही हूँ because ये 600 ml की बॉटल है, आप देखिए। एंड अभी मैंने इसमें 500 ml oil use कर लिया है इसमें कढ़ाई में एंड इसमें आई थिंक 100 ml अभी ऑयल बचा है, बस इतना मैंने छोड़ दिया था, बाकी आधा किलो ऑयल मैंने पूरा ले लिया है, क्योंकि ये मैं ऑयल है ये लॉन्ग टाइम के लिए बना रही हूँ। ये समझ लीजिए ये तीन महीने ऑयल चल जाएगा आराम से, because मैं अपने सिस्टर के लिए बना रही हूँ ये, और ये सिर्फ उसी के लिए ही बना रही हूँ ऑयल। इस ऑयल को पहले हम सबने यूज़ किया है, लेकिन अभी फिर मैंने उसकी वीडियो नहीं डाली थी और अभी मैं उसके लिए बना रही हूँ because उसको चाहिए कि मुझे विंटर भी आ रहा है एंड आप मेरे लिए ऐसा ऑयल बना दो जिसमें सारी गुडनेस हो, मुझे सारे ऑयल आपके अलग अलग यूज़ ना करने पड़े। मैंने कहा चलो कोई बात नहीं, मैं आपके लिए ये बनाती हूँ। एंड इसकी गुडनेस है वो ओवरऑल सारी चीज़ें मैंने इसमें डाल दी है, तो आपको सब गुडनेस इसमें मिलने वाली है। इतने सारे हर्ब्स डाले हैं मैंने, आप लोग काउंट करना वन बाय वन सारे हर्ब्स और मुझे बताना मैंने कितने हर्ब्स डाले, because मैं तो भूल गई थी, मैं कंटिन्यू ले रही थी। मैंने थर्टी हर्ब्स लिए हैं I think, but I think हो सकता है थर्टी से भी ऊपर चला गया हो, तो आप मुझे बता देना, ठीक है। तो अभी जो नेक्स्ट आप देख रहे हैं ये है फेनुग्रिक सीड यानी मेथी दाना। मेथी दाना आपके बालों की ओवरऑल ग्रोथ के लिए काफ़ी अच्छा है, बालों में थिकनेस लेकर आती है। आपके बाल सिर में पतले हैं ना, कम बाल हैं, और एक जो बाल होता है वो पतला भी होता है ना, तो उसको भी मोटा बनाने का काम करती है, बालों में थिकनेस लेकर आती है। एंड बाल्डनेस की शिकायत है ना तो उसको भी दूर करती है और आपके बालों में कालापन लेकर आती है, ठीक है। प्री मैच्योर ग्रे हेयर की प्रॉब्लम है वो भी दूर होती है। नेक्स्ट मैं ले रही हूँ अनियन सीड जो कि है कलौंजी। कलौंजी आपके बालों को काला करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करती है गाइज, तो इसको आप ज़रूर ऐड करेंगे। प्री मैच्योर ग्रेइंग हेयर की प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी इससे, ठीक है।
एंड आपके बालों की ओवरऑल ग्रोथ के लिए भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा है ये। इसके बाद अगर हम नेक्स्ट इंग्रेडिएंट पे आते हैं तो मैं ले रही हूँ सौंफ। सौंफ होती है फैनल, जो कि ये है मोटी वाली। आप मार्केट से लाएंगे ना तो आपको दो तरह की मिल जाएगी, एक बारीक होती है और एक मोटी होती है। तो आप मोटी वाली लाना क्योंकि वो थोड़ी ज़्यादा फ़ायदा करती है। ओके, एंड ये जो सौंफ है इसका मैंने एक चम्मच लिया है, मेथी दाना दो चम्मच थी, कलौंजी एक चम्मच थी, ठीक है। अभी आप ये देख रहे हैं, इसके बाद में मैंने ली है ग्रीन टी। ग्रीन टी आपके बालों के लिए बहुत ज़्यादा अच्छी है, आपके बालों की ग्रोथ फास्ट होती है, इससे बाल बहुत ज़्यादा सॉफ्ट रहते हैं एंड डैंड्रफ की शिकायत है वो भी नहीं रहती है, ब्लड सर्कुलेशन को इम्प्रूव करती है। एंड नेक्स्ट देख रहे हैं आप, ये मैंने ली है ब्लैक टी एक चम्मच, जो कि है चाय की पत्ती, ठीक है। एंड ये आपके बालों में, आपकी स्कैल्प में जो डीएचटी हार्मोन होता है वो बढ़ जाता है, उसकी वजह से hair growth बहुत तेज़ी से होती है। तो ये डीएचटी के लेवल को कम करता है एंड हेयर फॉल को फिर कम हो जाएगा एंड बाल ग्रोथ है वो बहुत फास्ट हो जाती है। मैंने अलग से इन सब के ऑयल बनाए हैं गाइज, आप लोग ज़रूर से वीडियो देख लेना। अगर आपके पास ये सारी चीज़ें नहीं हैं तो कोई टेंशन की बात नहीं है, इन सब के मैंने अलग से फ़ायदे बताए हैं, आप लोग देख के वो ऑयल की वीडियो ज़रूर बना लेना अगर आप सिंगल सेपरेट ऑयल बनाना चाहें तो। ओके, नेक्स्ट मैंने गार्लिक लिया है, लहसुन, जो कि गंजेपन पे बहुत अच्छा काम करता है, बाल्डनेस को दूर करता है। सिर में अगर बहुत कम बाल हैं तो वो भी दूर होते हैं एंड थिकनेस आती है बालों में। नेक्स्ट अनियन लिया है। अनियन तो आपको पता ही है बालों की रीग्रोथ करता है, नए नए बाल उगते हैं इससे। आपके अगर सिर में बाल बहुत ज़्यादा कम है, कहीं कोई ऐसा एरिया है जहाँ पर बाल नहीं आ रहे हैं ना, आप रेगुलर इस अनियन जूस को लगाना स्टार्ट कर दो। पंद्रह दिन अनियन जूस लगाओ, वहाँ से आपको बाल निकलना स्टार्ट हो जाएंगे, ठीक है। इतना ज़्यादा पावरफुल है क्योंकि इसमें फॉस्फोरस बहुत ज़्यादा होता है जो कि ओवरऑल hair growth के लिए ही होता है वो, ठीक है। नेक्स्ट आप ये जो देख रहे हैं ना, ये मैंने टोटल पाँच आंवला लिया है, जो कि अभी विंटर स्टार्ट हो गया है ना, तो आंवला, कच्चा आंवला आपको मार्केट में मिल जाएगा। तो मैंने ये कच्चा आंवला लेके और उसको ग्राइंडर में क्रश कर लिया, एकदम मतलब बारीक कद्दू क्रश करने नहीं करते हैं हम लोग, कद्दू क्रश करते हैं ना, बस वो मैंने कर लिया है। एंड इसमें भरपूर मात्रा में विटामिन सी होता है जो कि बालों के लिए अच्छा है और बालों को काला लंबा घना करता है ये आंवला, ठीक है। तो ये मैंने पाँच आंवला के वो कद्दू क्रश करके ले लिया था। एंड इसके बाद में आप जो देख रहे हैं ये है एलोवेरा। एलोवेरा को मैंने दो लीफ ली थी, साइड के जो कांटे हैं उसको हटा दिया था और छोटे छोटे बारीक बारीक कट करके और मैं इसमें डाल रही हूँ एलोवेरा। ये बालों के लिए बहुत अच्छा है because इसमें 200 न्यूट्रिएंट्स होते हैं जो कि ओवरऑल हमारे हेयर के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छे होते हैं। हेयर की थिकनेस अच्छी होती है, बाल लंबे होते हैं, डैंड्रफ नहीं होता एंड किसी तरह का कोई इन्फेक्शन है ना तो वो भी नहीं होता आपकी स्कैल्प में। एंड बाल काफ़ी ज़्यादा स्मूथ, सिल्की और सॉफ्ट बनते हैं, फ्रेजीनेस, ड्राइनेस सब चला जाएगा इससे, ठीक है। नेक्स्ट मैंने आलमंड ली है। आलमंड में भरपूर मात्रा में विटामिन ई होता है जो कि बालों के लिए काफ़ी अच्छा है, आपकी स्कैल्प को हेल्दी रखता है, स्कैल्प को स्ट्रॉन्ग बनाता है, बालों की जड़ों को स्ट्रॉन्ग करता है।
जिससे आपका हेयर फॉल नहीं होता है। तो ये है आलमंड यानी बादाम, इसको मैंने थोड़ा सा क्रश कर लिया था, इसको भी एकदम से हम पूरा डालेंगे तो उसको टाइम लगता है ना पूरा इस ऑयल के अंदर मिक्स होने में, इसलिए मैंने हल्का सा इसको क्रश करके और फिर मैंने इसमें डाला है। तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है ये चीज़। एंड सेकंड जो आप यहाँ देख रहे हैं ये है गार्लिक लस, सॉरी गार्लिक नहीं, सॉरी सॉरी ये है अदरक, सॉरी हाँ अदरक है ये, गार्लिक तो मैंने पहले डाल दिया था। अदरक जो जिंजर है ना वो, तो वो उसको भी मैंने क्रश करके और एक चम्मच के करीब आप समझ लो वो डाल दिया है। वो भी आपका जो अदरक है वो भी आपके बालों के लिए बहुत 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 ज़्यादा अच्छा है, बहुत ज़्यादा अच्छा है। आपके बालों की ग्रोथ अच्छी होती है, बाल तेज़ी से लंबे होते हैं एंड स्कैल्प में कोई प्रॉब्लम है वो दूर होती है, डैंड्रफ भी जाता है इससे, ठीक है। तो आप लोग ये सारे इंग्रेडिएंट यूज़ करना, आप लोगों ने अभी देख लिए है। ये जो मैं इसमें डाल रही हूँ, जब पूरा ऑयल बन जाएगा ना तब कुछ इंग्रेडिएंट हैं वो पूरे ऑयल में बनने के बाद मैं ऐड करूँगी, ओके। तो ये सारी चीज़ें मैंने ऐड कर दी है। अब आप देखेंगे तो यहाँ पर मैंने ये ली है काली मिर्च। आप देख रहे हैं ना जो काली मिर्च होती है ना, ब्लैक पेपर हम लोग सब्ज़ी में यूज़ करते हैं, वो मैंने ली है आठ से दस काली मिर्च। ये आपके बालों के लिए बहुत अच्छी होती है, बालों को फास्ट ग्रो करती है, हेयर फॉल को दूर करती है, बहुत अच्छी होती है। नेक्स्ट मैं ले रही हूँ नीम, जो कि एंटीबैक्टीरियल होता है, एंटीवायरल होता है, एंटी फंगल होता है। आपके स्कैल्प में किसी तरह का कोई इन्फेक्शन हो गया है, बा आ, कोई भी पिंपल या एक्ने आ गए हैं, डेंड्रफ हो गया है, इचीनेस हो रही है बहुत ज़्यादा, ये सबको दूर कर देगा, ओके। नेक्स्ट ये है करी लीव्स, मीठा नीम जिसे बोलते हैं। तो ये करी लीव्स आपके बालों को काला करने में बहुत हेल्प करती है। अगर आप इसे रेगुलर यूज़ करते हो ना तो आपके धीरे धीरे बाल हैं वो काले होना स्टार्ट हो जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर करी लीव्स मैंने एक मुट्ठी ली है एंड जो नीम देख रहे हैं आप, ये मैंने 10 से 15 इसके पत्ते ले लिए हैं और करी लीव्स मैंने थोड़ी ज़्यादा ली है, ठीक है। ये बालों की ब्लैकनेस के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छी है, तो मैंने ये इसके अंदर ऐड कर दिया है। तो ओवरऑल अभी जो आप देख रहे हो ये सारे इंग्रेडिएंट हमने ऑयल के अंदर डाले हैं। अब इस ऑयल को हमें मैक्सिमम 40 मिनट्स के लिए कुक करना है। कम से कम आप 40 मिनट तो आराम से लग जाएंगे, क्योंकि मैंने इसको बनाया ना मुझे आराम से 40 से 45 मिनट लग गए थे, क्योंकि फ्लेम जो है वो बहुत ज़्यादा स्लो रखना है। सबसे स्लो फ्लेम जो है उस पर ही से कुक करना है। ऐसा नहीं है कि आप फ्लेम तेज़ कर दें, हमें इनको जलाना नहीं है। ये जल जाएंगे तो इनकी गुडनेस नहीं मिलेगी, ये नहीं जलेंगे, धीरे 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 पकेंगे ना ये सारी चीज़ें, तो इन सब की गुडनेस ऑयल में आ जाएगी। तो इसको बहुत ही ज़्यादा स्लो फ्लेम पर आपको कुक करना है, ठीक है। आप इसको साइड में बनाते रहिए और आप अपना कोई भी डिनर के टाइम या फिर लंच के टाइम इसे बनाइए ताकि आप एक साइड में अपना खाना बनाते रहेंगे एंड एक साइड में ये बनता रहेगा और साथ ही साथ इसे चेक करते रहिए, इसको बीच बीच में हिलाते रहिए, ठीक है। एंड अब मैं यहाँ पर दो और इंग्रेडिएंट अभी ऑयल में ऐड कर रही हूँ, जो कि है हिबिस्कस पाउडर। मैं यहाँ पाउडर ले रही हूँ, बट गाइस आपके पास अगर प्लांट का ये फ्लावर हो ना, इसका जो फूल होता है वो बहुत ज़्यादा अच्छा होता है बालों के लिए। रेड कलर का आपको इसमें फूल मिलता है, ठीक है, इसका। तो मेरे पास फूल तो नहीं था, मेरे पास प्लांट है, अभी रिसेंटली मैंने प्लांट लिया है, लेकिन उसमें फूल अभी नहीं निकला है, तो मुझे ये पाउडर ऐड करना पड़ा। लेकिन अगर आपके पास फूल है ना तो आप पक्के से दो फ्लावर लेकर इसमें डाल दीजिएगा, ठीक है। और नहीं तो फिर दो चम्मच इसका हिबिस्कस पाउडर है वो ऐड करिए, अगर वो आपके पास फूल नहीं है तो, ठीक है। क्योंकि हिबिस्कस आपके बालों के लिए बहुत अच्छा है, बालों की ओवरऑल ग्रोथ के लिए अच्छा है, स्प्लिट एंड्स को दूर करता है, बालों का झड़ना बंद करता है, बालों में थिकनेस लेकर आता है, ठीक है। तो आप लोग दो चम्मच इसके ऐड कर दीजिएगा इसके अंदर। एंड गाइस वीडियो बहुत ज़्यादा बड़ी बनी है ये, मैं इसमें से कोई भी चीज़ डिलीट नहीं कर पा रही थी क्योंकि सब कुछ ज़रूरी था वन बाय वन आपको बताना, सारे फ़ायदे बताना बहुत ज़रूरी थे, इसलिए वीडियो बिल्कुल भी मैं इसको डिलीट नहीं कर पाई हूँ। तो I am really sorry कि वीडियो बड़ी हो गई, बट आपके बहुत ज़्यादा काम की है, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने दो चम्मच हिबिस्कस पाउडर ले लिया है। और मैं आपको एक और चीज़ बता देती हूँ, मैं जितने भी इंग्रेडिएंट मैंने इसमें ऐड किए ना उन सब पर सेपरेट ऑयल भी है, ठीक है। अनियन ऑयल है, गार्लिक ऑयल है, सौंफ का जो ऑयल है, ठीक है, आंवला ऑयल है, एंड बहुत सारे जो ऑयल है ना वो सेपरेट हैं। इसमें से कुछ ऑयल हैं वो जो अभी नहीं आए हैं, लेकिन जल्दी ही आपके साथ मैं शेयर करूंगी उसकी सेपरेट वीडियो। तो आप सिंगल ऑयल भी बना के यूज़ कर सकते हैं, बहुत ज़्यादा फ़ायदा है। काफ़ी लोग यूज़ कर रहे हैं, फीडबैक बहुत अच्छे आ रहे हैं, लोगों के काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा हो रहा है, हेयर फॉल कम हो गया है, हेयर लेंथ अच्छी हो रही है। आप लोग ट्रस्ट करो, काम करो, अपने बालों को थोड़ा टाइम दीजिए, आपको बहुत अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। एक बार ऑयल लगा लिया या दो बार लगा लिया तो ये मत सोचिए कि बाल हमारे बहुत लंबे हो जाएंगे, हमें थोड़ा टाइम देना होगा। आपके बालों को हैबिचुअल बना लीजिए, उसके बाद में उस वो एक भी बाल नहीं टूटेगा। तो थोड़ा सा टाइम दीजिए, आपको बेस्ट रिजल्ट मिलेंगे। हर रेमेडी को एक महीने कम से कम करिए, तब जाकर आपको रिजल्ट अच्छे मिलेंगे। नेक्स्ट आप देख रहे हैं यहाँ पर भृंगराज पाउडर मैं ऐड कर रही हूँ दो चम्मच, ठीक है। भृंगराज बालों की ओवरऑल ग्रोथ के लिए अच्छा है, बालों में थिकनेस लेकर आता है, बालों को काला बनाता है, हेयर फॉल को कम करता है, ठीक है। तो यहाँ दो चम्मच भृंगराज के डाले हैं। आप लोग खुद देख लो जितने इंग्रेडिएंट मैंने अभी तक यूज़ किए हैं वो बालों की ग्रोथ के लिए कितने ज़्यादा अच्छे हैं, कितने पावरफुल हैं, जो कि आपके बालों की ग्रोथ होती है जिससे, ठीक है। एंड मैं आपको इतना ही बोलूँगी गाइस कि आप लोग मेरी हेयर केयर की वीडियोस साथ ही साथ देखते रहिए। सारी वीडियोस मैं वन बाय वन जितनी भी वीडियोस एवरी डे मेरी वीडियो आती है हेयर पर, आप लोग प्लीज़ वॉच करिए, देखिए और उसे यूज़ करिए। आप लोग कंफ्यूज मत हो। देखो मैं है ना, मेरा चैनल है तो मैं हर चीज़ आपके साथ शेयर करूँगी। जितने भी फ़ायदे होते हैं जिस चीज़ के जो मैंने यूज़ किए हैं एंड मैंने अपने बालों को लॉन्ग किया है, तो मैं आपके साथ सारी चीज़ें आप वन बाय वन शेयर कर रही हूँ। लेकिन आप लोग है ना अपने बालों की प्रॉब्लम के अकॉर्डिंग उसको यूज़ करो। आप कंफ्यूज मत हो कि आपने इतने ऑयल बता दिए तो हम कौन सा यूज़ करें। आप देखो कि आपकी बालों की प्रॉब्लम क्या है, आपके हेयर फॉल हो रहा है, आपको बाल्डनेस है या आपके बाल फ्रेजी हैं, क्या है, और उसके अकॉर्डिंग रेमेडी यूज़ करिए, ठीक है। क्योंकि हर रेमेडी मैंने बताई है, टाइटल पे क्लियर लिखा होता है कि वो ग्रोथ के लिए है, हेयर फॉल के लिए है, किस चीज़ के लिए। तो आपकी जो प्रॉब्लम है यार वो तो आप ही समझ पाओगे ना, मुझे इतना नहीं पता, आप मुझे कमेंट में बताते हो, बट आपके साथ आपके बाल रहते हैं तो आप ही को पता है ना इसके फ़ायदे, ठीक है। अभी आप जो देख रहे हैं ना, ये मैं मस्टर्ड ऑयल थोड़ा सा और ऐड कर रही हूँ लास्ट में, क्योंकि मैंने सारे इंग्रेडिएंट डाले तो मुझे लग रहा था कि इंग्रेडिएंट के अकॉर्डिंग ऑयल है वो थोड़ा कम है, ठीक है, तो इसलिए मैंने इसमें और ऑयल डाला है। आप भी बिल्कुल अपने अकॉर्डिंग अपने अंदाज से ऑयल ले लेना, ठीक है। ये मत सोचना कि मैंने आपको चार चम्मच बोले तो अब आप पाँच नहीं ले सकते, ऐसा नहीं है कुछ भी, ठीक है। आप अपने अंदाज से ले लीजिएगा, क्योंकि हमने इतनी सारी चीज़ें इसमें ऐड की है, तो वो ऑयल है ना जब ये पकेगा ना चालीस मिनट तक, तो ये ऑयल है थोड़ा कम हो जाएगा, ठीक है। तो इसलिए आप अपने हिसाब से थोड़ा सा और ऐड कर लेना ताकि ये कम ना हो और अच्छा खासा आपका दो महीने एक महीने का बढ़िया बन जाए, ओके। तो ये आप देख सकते हो, और ये ऑयल सब लोग यूज़ कर सकते हैं, घर पे सब यूज़ कर सकते हैं। बस एक चीज़ याद रखना, ज़्यादा छोटे बच्चे यूज़ ना करें, दस साल से ऊपर के सब लोग यूज़ कर सकते हैं इस ऑयल को, ठीक है। अब मैं आपको एंड गाइस इस वीडियो को बनाने में मुझे इतनी ज़्यादा मेहनत लगी है, इतनी मेहनत लगी है, मैं आपको बता नहीं सकती। सीरियसली मुझे इतनी मेहनत लगी है इसमें रिकॉर्डिंग करने में, तो मुझे माय गॉड कितनी ज़्यादा मेहनत लगी है, बिकॉज 25 मिनट कंटिन्यू रिकॉर्डिंग करना हाउ कैन पॉसिबल, बट मैंने किया है आप लोगों के लिए, क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा आप लोगों का सोचती हूँ और मैं चाहती हूँ कि आप सबकी प्रॉब्लम को मैं दूर कर दूँ, आप सबकी जो टेंशन है उसको दूर कर दूँ, आपके जो हेयर फॉल हो रहा है, हेयर से रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम है वो सब दूर हो जाए। मेरी हर रेमेडी वर्क करती है, बस आप कोई भी रेमेडी को उठा के करना चालू कर दो। आप पंद्रह दिन एक महीने उसे रेगुलर करो, आपको हंड्रेड वन परसेंट रिजल्ट मिलेंगे, नाइन्टी नाइन भी नहीं हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मिलेंगे। इतना ज़्यादा मुझे कॉन्फिडेंट है अपनी रेमेडीज़ पे, क्योंकि मुझे उन सब के बेनिफिट पता है, मुझे एक्सपीरियंस है, मैं यूज़ कर चुकी हूँ। तो मैं आपको मतलब बोल सकती हूँ कि ये बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। तो आप लोग बस करो, मैं चाहती हूँ कि आप मेहनत करिए, थोड़ा तो मेहनत करिए, बिना मेहनत के कुछ भी नहीं मिलता है, आपको पता है ना। तो आप लोग प्लीज़ करो, मैं आपके लिए इतनी मेहनत करूँ तो आप अपने बालों के लिए तो मेहनत कर ही सकते हैं ना। तो ये सारी चीज़ें ले लेना, सब आपके घर पे मिल जाएगी, आस पास पड़ोसी से भी मांग लेना, है ना। पड़ोसी कोई मना नहीं करेंगे, अगर छोटी मोटी चीज़ आपके पास एक दो नहीं है तो आप किसी भी पड़ोसी से ले लेना, वो दे देंगे, और नहीं दें तो फिर समझ जाना कि वो आपका भला नहीं चाहते हैं, ठीक है। तो इसलिए तो बाकी आप मार्केट से ले आना, बस सिंपल सी बात है।
आप तो दूध रखिए इसको। कढ़ाई पर टच हो गया आ गया ना।
तो चलिए अब एक और इंग्रेडिएंट रह गया था, मुझे पीछे से याद आया, मैंने कहा ये भी डालना बहुत ज़रूरी है, तो मैंने यहाँ पर मेहंदी ली है और दो चम्मच मेहंदी के डाले हैं, क्योंकि मेहंदी आपके बालों में नेचुरल कंडीशनर का काम करती है, बालों में एक बहुत अच्छी चमक लेकर आती है, जो कि बहुत ज़्यादा अच्छे लगते हैं एंड बाल बहुत सिल्की स्मूथ लगते हैं।
तो दो दाने लगा देना एक दिख रहा दो चम्मच डाल एक ही चम्मच बहुत है। नहीं दो डाल दो दो के डाले ना पाउडर। हड्डी के दिखे तो सही ऑयल
एंड मेहंदी मेरी तो बहुत ही फेवरेट वाली है, तो मैं इसको ज़रूर ऐड करूँगी, ठीक है। तो यहाँ पर दो चम्मच मेहंदी पाउडर मैंने ऐड किया है। और आप ये मत सोचना कि मेहंदी डालने से आपका कलर एकदम बालों का वो ब्राउन या ऐसा कुछ आ जाएगा, क्योंकि मैंने सिर्फ दो चम्मच लिए हैं तो कुछ ऐसा नहीं होगा। बस ये है कि इसकी गुडनेस है वो सारी ऑयल में आ जाएगी, ठीक है। अब ये देखिए ऑयल आपके बालों को काला भी बनाएगा, बालों में थिकनेस लेकर आएगा, बालों की जड़ों को मजबूत करेगा, जड़ों में जो दर्द है उसे हटा देगा, आपके हेयर फॉलिकल्स को स्ट्रॉन्ग करेगा, उसे न्यूट्रिशन देगा, जिससे बालों की ग्रोथ अच्छी हो।
विंटर के लिए। बार बार मत हटाइए इसको पकने Special hair DIY winter special thirty herb hair growth oil.
बाल अगर झड़ रहे हैं ना तो ज़्यादा टेंशन मत करो आप लोग, ठीक है।
All hair problems one solution hair oil.
अगर बाल झड़ रहे हैं लेकिन अगर ग्रोथ हो रही है साथ में तो कोई टेंशन की बात नहीं है, लेकिन बाल तो झड़ रहा है बट ग्रोथ नहीं हो रही, बाल वहाँ से वापस निकल नहीं रहा है, तो ये बहुत बड़ी टेंशन की बात है।
सब अंदर क्यों डूबे है? पकेंगे नहीं। इसमें थोड़ी देर पकेंगे। बस अब इसको पकने दो।
क्योंकि अगर एक बार बालों की ग्रोथ रुक गई ना तो बहुत बड़ी दिक्कत हो जाएगी, क्योंकि बालों की ग्रोथ रुकना इट मीन्स ये समझ लीजिए कि जो हेयर बल्ब है ना वो मर जाएगा, और जब हेयर बल्ब मर जाएगा तो आपके बालों की ग्रोथ नहीं हो पाएगी।
ढक के पकाना है।
इसलिए ये चीज़ याद रखिए कि अगर हेयर फॉल हो रहा है तो कोई इशू नहीं है, लेकिन hair growth होनी वापस ज़रूरी है। इसके बीच में गैप नहीं आना चाहिए, hair fall, hair fall and hair growth के बीच में गैप नहीं होना चाहिए। ये आपका रेगुलर सर्कुल जो हम बोलते हैं ना, अ, मैंने एक वीडियो में शेयर किया था ना कि इसका जो सर्किल है वो रेगुलर चलना चाहिए, वो वाली चीज़ है, ठीक है। अभी आप यहाँ जो देख रहे हो ना इतना सारा फॉर्म बन रहा है, क्योंकि ये जब ऑयल अब, अब स्टार्ट हुआ है बनना, तो इसको एकदम धीमी आंच रखना और जो भी बर्तन ले वो बड़ा लेना, छोटे बर्तन में बनाएंगे ना तो ये सारा ऑयल बाहर निकल के गिर जाएगा, ठीक है। मेरा जो एक्सपीरियंस है वो आप, मैं आपके साथ सारा शेयर कर रही हूँ। इसको कम से कम 40 से 45 मिनट लगे हैं ऑयल को बनने में, और ये पूरे झाग झाग ऊपर आएंगे तो आप डरना मत, इसको बाद में ये धीरे धीरे आप इसे रखोगे और फिर ठंडा होके और इसे स्ट्रेनर की हेल्प से छान लेना, मतलब एक कपड़े से छान लेना, तो बहुत अच्छे से निकल जाएगा, ठीक है। अगर स्ट्रेनर से करोगे तो फिर थोड़ा जो पाउडर है ना वो बाहर भी आ सकता है थोड़ा सा, ठीक है। तो आप कपड़े से करेंगे तो ज़्यादा सही रहेगा। अब इसमें कुछ और इंग्रेडिएंट डालने बाकी हैं, वो हमने अब डालेंगे, ठीक है। कैस्टर ऑयल है, अब मैं ऐड कर रही हूँ इसके अंदर क्योंकि बहुत ज़रूरी है, ये बालों की ग्रोथ करता है, नए बाल लेकर आता है, तो कैस्टर ऑयल को हम बिल्कुल नहीं भूल सकते थे, ठीक है। इसलिए मैंने कैस्टर ऑयल की यहाँ पर कम से कम आठ चम्मच के करीब डाले हैं, क्योंकि ऑयल आप देख सकते हो कितना ज़्यादा बना है। ये जो मेरा कांच का बाउल है ना, जो आप सबको बहुत पसंद आता है, ये फुल भर चुका है, आप देख सकते हैं फुल भर चुका है। मतलब ये समझ लीजिए कि ये ऑयल आधा किलो से ज़्यादा, मतलब मैंने टोटल आठ सौ ग्राम ऑयल लिया था दोनों ऑयल को मिला के, और ये बना है तो ये आई थिंक छः सौ ग्राम तो रह ही गया है, ठीक है, क्योंकि कुछ ऑयल तो कम हो ही जाता है जब बनता है तो। तो यहाँ पर ये ऑयल इतना है तो हम कैस्टर ऑयल के कम से कम आठ से दस चम्मच इसमें ज़रूर डालेंगे, ठीक है। अगर आप इतना ऑयल बना रहे हो तो डालना, अगर आप कम ऑयल बना रहे हो तो देखो अपने हिसाब से थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी सबकी कम कर देना। आप ये मत पूछना कि दिए अब हम तो एक मतलब सौ ग्राम ही बनाएंगे तो हम क्या कैसे लें, तो वो मैं मैसेज में आप लोगों को नहीं लिख पाऊँगी, मैं कमेंट में बिल्कुल नहीं लिख पाऊँगी, इतना बड़ा कमेंट हो जाता है कि मुझे बहुत टाइम लगता है। और अब तो इतने ज़्यादा कमेंट आ रहे हैं ना गाइस, तो सबको इतने बड़े बड़े रिप्लाई करना आप खुद सोच सकते हैं बहुत मुश्किल हो जाता है, ठीक है। तो वो मैं नेक्स्ट वीडियो में आपसे बात करूँगी उस बारे में। अभी मैं आपको इतना बता देती हूँ कि आपको अपने थोड़ा सा माइंड लगा लेना और थोड़ा सा अपने हिसाब से थोड़ा अंदाज से आप थोड़ी चीज़ों को कम कर देना, ठीक है। अभी नेक्स्ट आप जो ले रहे हैं ये सारे एसेंशियल ऑयल अब मैं ऐड कर रही हूँ वन बाय वन, क्योंकि एसेंशियल ऑयल से इसकी गुडनेस है वो ट्रिपल मतलब बढ़ जाएगी। नेक्स्ट आप जो देख रहे हैं यह है पेपरमेंट का। अभी जो इससे पहले लिया ना वो कौन सा था मैंने नहीं देखा यार, आपने देख लिया होगा, उसकी पाँच ड्रॉप डाली है मैंने। फिर मैंने पेपरमेंट की ली है पाँच ड्रॉप, सारे मैंने पाँच पाँच ड्रॉप ऐड करे हैं क्योंकि ये सब बालों के लिए हैं। जितने भी आप देख रहे हो ना ये सब बालों की ग्रोथ के लिए, बालों को लंबा करने के लिए, हेयर फॉल को कम करने के लिए, बालों की थिकनेस करने के लिए, हेयर को स्ट्रॉन्ग करने के लिए हैं, ठीक है। सबके गुडनेस मतलब यही है हेयर के लिए। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं तो मैं सबकी पाँच पाँच ड्रॉप डाल रही हूँ। ये है सैडरवुड जो कि बालों के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा होता है, तो इसकी भी फाइव ड्रॉप। सब आपके पास जो जो एसेंशियल ऑयल है ना आप वो सब डाल दीजिएगा, वो सब मतलब हेयर के लिए होने चाहिए, वो बहुत ही अच्छे, ठीक है। तो आप में आपके पास लेवेंडर है, रोज़मेरी है, टी ट्री होगा एंड अनियन हो ना तो वो भी ज़रूर डाल देना। मेरे पास अनियन है लेकिन मैंने डाला नहीं बिकॉज उसकी बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है इसकी फ्रेगरेंस, तो मैंने उसको स्किप कर दिया, लेकिन आप लोग ज़रूर डाल देना क्योंकि वो hair growth के लिए बहुत अच्छा है, ठीक है। एंड उसके अलावा जो भी है आप अपने पाँच छः एसेंशियल ऑयल इसमें डाल दो, लेकिन बहुत ज़्यादा क्वांटिटी मत डालिएगा, आप सिर्फ पाँच पाँच ड्रॉप ही डालना, इससे ज़्यादा मत डालना।
और अगर बच्चे, आप बच्चे यूज़ कर रहे हैं, जैसे ग्यारह बारह साल बारह साल के बाद के बच्चे अगर यूज़ कर रहे हैं तो फिर एसेंशियल ऑयल उनके लिए मत डालना, उनके लिए अलग से ऑयल निकाल लेना बॉटल में, उसके बाद में आप अपने लिए फिर एसेंशियल ऑयल मिला लेना, ठीक है। ये कर सकते हैं आप बच्चों के लिए, वो मत लेना क्योंकि ये थोड़े स्ट्रॉन्ग होते हैं ना इसलिए। नेक्स्ट आप देख रहे हैं यंग यंग जो है वो मिला रही हूँ मैं, ये भी बहुत अच्छा है बालों के लिए। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपकी उसकी अच्छे से गुडनेस और बता दूंगी, नेक्स्ट किसी ऑयल में यूज़ करूंगी तब, ठीक है, क्योंकि बहुत ज़्यादा वीडियो बड़ी हो गई है और मैं तो रियली में बोल बोल के थक चुकी हूँ अब, सीरियसली इतना ज़्यादा मुझे आपको एक्सप्लेन करना पड़ा है इस वीडियो में, और वीडियो बहुत बड़ी हो गई है। टाइम को देख के मत भागना, वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत अच्छी है आपके बालों के लिए, इसको ज़रूर से पूरी फाइनल लास्ट तक ज़रूर देख लीजिएगा। एंड लास्ट में मुझे है ना कमेंट करके ज़रूर बताना कि इसमें क्या पार्ट आपको लगा जो कि नहीं होना चाहिए था और मैंने फालतू का इतनी लंबी वीडियो बना दी, ठीक है, क्योंकि काफ़ी लोग आके कमेंट तो करेंगे कि आपने 25 मिनट की वीडियो बना दी, तो आप मुझे ये बताना कि इस 25 मिनट की वीडियो में कौन सा पार्ट मैं मुझे डिलीट कर देना चाहिए था, आपके साथ शेयर नहीं करना चाहिए था, ठीक है, ये ज़रूर बताना ताकि मैं नेक्स्ट टाइम ऐसे इतने बड़ी वीडियो आपके लिए कभी नहीं लेके आऊँगी, ठीक है। अभी आपने देखा मैंने फ्लैक्सीड ऑयल भी इसमें ऐड किया है। फ्लैक्सीड ओमेगा थ्री होता है ना जो आपके बालों के लिए बहुत अच्छा होता है, उसको भी ऐड किया है, ठीक है, उसके भी मैंने पाँच छः चम्मच डाल दिए थे, ओके। तो यहाँ पर देखिए सारे ऑयल ले लिए हैं। अब मैं इसको लगाना ओवर नाइट में मैं इसको लगा रही थी, तो मैंने कहा आपके साथ ये भी शेयर कर देती हूँ। तो मैं अपने पूरी स्कैल्प एंड इस ऑयल को आप ओवरनाइट लगाएंगे तो बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा गाइस। ओवरनाइट लगा लीजिए, अच्छे से स्कैल्प पे मसाज कर लीजिए, पूरी लेंथ पर लगा लीजिए, एंड्स को बिल्कुल मत छोड़ना, एंड्स पे लगाना ताकि स्प्लिट एंड्स भी सारा चला जाए, ठीक है। मैं आपको यहाँ पर थोड़ा सा बता रही हूँ। एंड उसको लगाने के बाद में आपको शावर कैप पहनना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, because shower cap पहनेंगे तो इसकी जो हीट है ना वो आपके, जब हम मसाज करते हैं ना तो हमारे बालों से हीट निकलती है, तो वो हीट हमें बाहर नहीं आने देनी है। आपको कोई भी कपड़ा जैसे कॉटन का टॉवल लपेट लेना, कॉटन का कोई दुपट्टा लपेट लेना, या फिर आप कोई शावर कैप हो तो वो ऐड पहन लेना, उससे हीट है वो अंदर ही रहेगी एंड उससे आपके जो पोर्स है ना वो ओपन होंगे। ओपन होने से आप जो ऑयल लगा रहे हो ना वो तुरंत आपके स्कैल्प में अंदर पोर्स के थ्रू अंदर जाता है एंड हेयर फॉलिकल्स को स्ट्रॉन्ग बनाता है, ठीक है। तो इसलिए आप मतलब 20 मिनट के लिए कोई भी दुपट्टा या कोई भी चीज़ अपने सिर पे ऐड कर लेना, ठीक है। और मैंने इसे बॉटल में भी भर के रख दिया है, ठीक है। तो चलिए गाइज़ ये पूरी वीडियो कंप्लीट हो गई है, ऑयल बन गया है, मसाज हो गया, सब कुछ मैंने शेयर कर दिया आपके साथ में। अब आपका नंबर है, जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए, because मैंने इतनी मेहनत की है, आधे घंटे आपके लिए कंटिन्यू मैं बोली हूँ, मैं इतनी थक चुकी हूँ ना कि सीरियसली बता नहीं सकती आपको।
जल्दी से लाइक कर दीजिए, मतलब एक दिन में मुझे आज कम से कम हज़ार लाइक तो मिल जाएंगे ना, प्लीज़ यार इतना तो सपोर्ट कर दो मेरा, तभी तो मैं आपके लिए और भी अच्छी अच्छी वीडियो लेकर आऊँगी। प्लीज़ लाइक कर दीजिए, चैनल पे न्यू है तो सब्सक्राइब करके जाइएगा एंड सभी के साथ शेयर करना, क्योंकि ये सबकी प्रॉब्लम है, हेयर फॉल की सबकी है एंड इसको मैं आ, सब लोग यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। मैन भी यूज़ कर सकते हैं, मतलब जेंट्स लोग भी यूज़ कर सकते हैं, उनके बाल्डनेस की प्रॉब्लम है ना, तो उनको भी यूज़ करवा दीजिएगा अपने घर पे, ठीक है। सबको करवा दीजिएगा, सबके हेयर बहुत अच्छे होने वाले हैं, ठीक है। मैं आपसे मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, अपना ध्यान रखिए, टेक केयर, हेल्दी रहिए, खुश रहिए गाइस। और मेरी हेयर की सारी वीडियोस देखिए, वॉच करिए और ज़रूर रेमेडीज़, पैक, जेल सब यूज़ करिए, आपको बहुत अच्छे रिजल्ट मिलेंगे, ठीक है। तो बाय, टेक केयर।